नमस्कार, सबसे बड़ा सवाल देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ दिव्या सिंह। दिल्ली के कट्टर ईमानदार सीएम Arvind Kejriwal भ्रष्टाचार के मामले में फंसे हुए हैं। Kejriwal ने राउज एवेन्यू कोर्ट में जमानत याचिका पर सुनवाई के दौरान दो आवेदन दायर किए। पहला, दिल्ली सीएम की मांग है कि मेडिकल टेस्ट के दौरान पत्नी सुनीता वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए जुड़ी रहे। दूसरे आवेदन में कहा गया कि मेडिकल बोर्ड जब भी बैठे तो हमें अपने इनपुट देने की अनुमति दी जाए। अदालत ने Kejriwal की मांगों पर तिहाड़ प्रशासन से जवाब मांगा है। इस मामले में आज सुनवाई होनी है। वहीं Kejriwal की जमानत याचिका पर अब अगली सुनवाई 19 जून को होनी है। ऐसे में सबसे बड़ा सवाल यह है कि आखिर Kejriwal क्यों चाहते हैं कि जब उनकी मेडिकल टेस्ट हो उनकी पत्नी Sunita Kejriwal वहां मौजूद रहे, और आज कोर्ट में क्या होने वाला है, इसी पर चर्चा करने के लिए मेरे साथ स्टूडियो मौजूद है capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. Doctor साहब, स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
ये किस तरीके का Kejriwal ने अब नया पैतरा आजमाया है और क्यों ऐसा कर क्यों रहे हैं?
देखिए, Kejriwal हिंदुस्तान की राजनीति का नटवर लाल है और बार-बार इस तरह की बातें करके कोर्ट को ये इस्तेमाल करता है। और मुझे तो कभी-कभी ये लगता है कि भाई हिंदुस्तान के कोर्ट ने ये तय कर लिया है कि Kejriwal के राजनीतिक प्रपंच को कैसे मदद पहुंचाना है, इसके लिए कोर्ट खुला हुआ है। ईडी ने विरोध किया, जज साहब ने कर दिया भाई इसमें आपका क्या रोल है। जज साहब को समझ में नहीं आ रहा भाई वो क्या करना चाह रहा है। भाई तुम क्या इनपुट दोगे? तुम्हारा इनपुट तो देश को मालूम चल गया कि लीवर खराब हो रहा है, मरने जा रहा हूं, कभी भी कोई अंग भंग हो सकता है, कीटोन लेवल इतना हाई हो गया, ये हो गया। भाई कोर्ट में आप सरेआम जाकर के झूठ बोलते हो और जज साहब हर बार जो है वो अलग हिसाब से देखते हैं और पता नहीं क्या कारण है कि हर बार वो जो है जज को जो है वो डोज देने में कामयाब हो जाता है झूठ बोल के। भाई तुम क्या इनपुट दोगे? एम्स के डॉक्टर से ज्यादा तुम होशियार हो गए, पत्नी क्या करेगी उसमें? भाई हॉस्पिटल में आप जाते भी हैं, अगर कोई बोर्ड वोर्ड बैठा हुआ है, किसी की पत्नी आज तक गई है क्या? तो आपको हर चीज में स्पेशल ट्रीटमेंट चाहिए। और जज लोग और हिंदुस्तान की judiciary, high court, supreme court, lower court, हर जगह दे देखा गया है कि इसको कुछ ना कुछ स्पेशल ट्रीटमेंट दे देंगे। पता नहीं डर के वजह से या किस वजह से क्या होता है, लेकिन होता वही है जो ये स्पेशल ट्रीटमेंट मांगता है और जुडिशरी जो है बिछ जाती है जमीन। तमाशा हो रहा है, क्या कारण है बस समझ लीजिए। जज लोगों को समझ में नहीं आता ये सब। जब ये गया ईडी कस्टडी में,
हम्म।
तो दो लोगों से मिलने की अनुमति थी, जिससे वो रोज बातचीत करता था, फोन पे भी बातचीत करता था, है ना।
जी।
तो क्या होता था, दो आदमी कौन थे, एक विभव था और दूसरा उनकी पत्नी थी।
हम्म।
तो क्या होता था उसमें, रोज प्रेस कॉन्फ्रेंस होता था, अच्छा सुनीता आज ये कर लेना, आज वो कर लेना, रोज प्रेस कॉन्फ्रेंस, रोज तमाशा।
हम्म।
अभी फिर से वो रिवाइव होगा तो आदेश तो देना पड़ेगा। जिसको पहले आदेश आता था वो जेल चला गया, पत्नी बच गई, पत्नी बच गई। क्यों करना पड़ रहा है? क्योंकि आम आदमी पार्टी के साथ हो गया है बहुत बड़ा धोखा। धोखा यूं हुआ है कि कांग्रेस पार्टी ने कल एक एप्लीकेशन दिया सीवीसी को, कहा ये Kejriwal चोर है। सीवीसी को, और देखिए कोई टीवी वाले नहीं चलाए, कोई टीवी वाला नहीं चलाया। क्यों? पंजाब का एडवर्टीजमेंट आ गया, टीवी खोलते आपको दिखता है ना भगवंत मान, तो कोई वो चिट्ठी, कांग्रेस पार्टी ने सीवीसी को चिट्ठी लिखी है, कहा है कि भाई चोरी हो रही है 17,575 करोड़ रुपए का, कहा? दिल्ली जल बोर्ड में। और ये जो घोटाला हुआ है उस घोटाले में यह भी शामिल है कि जो लीकेज हो रहा है, पानी आता है और पानी जो है बीच में लीक कर जा रहा है, गायब हो जा रहा है, तो वो पिछले 3 साल में 18% बढ़ गया। बात समझिए, ये कट्टर ईमानदार लोगों की पार्टी है। आप अगर पानी उपलब्ध नहीं हो रहा है तो पानी कहां वेस्टेज हो रहा है, गायब हो जा रहा है, अनअकाउंटेड पानी कहां गायब हो जा रहा है, आप उस लीक को बंद करोगे ना। पिछले 3 साल में लीक और बढ़ गया। और कांग्रेस पार्टी ने अपने एप्लीकेशन में लिखा है, अपनी शिकायत में, कि ये कुछ और नहीं, ये टैंकर माफिया कोई पा, पा, पानी जा रहा है। मतलब कांग्रेस पार्टी ये कह रही है कि पानी चोर है Kejriwal. और फिर से मैं समझा देता हूं, फिर कोई कंफ्यूजन ना रहे कि पानी अगर 100 लीटर आ रहा है, लोगों को आप बांट रहे हैं, लोगों तक पहुंच रहा है कितना? 46%। बाकी पानी कहां जा रहा है? गायब हो जा रहा है, कहीं लीक कर जा रहा है, कहीं नाले में चला जा रहा है, कहीं कुछ हो जा रहा है, कहीं कुछ हो जा रहा है। पिछले 3 सालों में 18% के आसपास बढ़ गया है।
मतलब तीन साल पहले यह समझिए कि 60 परसेंट के आसपास 60 परसेंट के आसपास पानी पहुँच जाता था, 40 परसेंट जो वो गायब होता था। अभी ये बढ़ के 58 परसेंट हो गया है। तो ये पानी कहाँ गया? टैंकर माफिया। और दिल्ली में जाइए पूछे किसी से तो आम आदमी लोग यही कह रहे हैं, ये सब तो आम आदमी पार्टी के लोग हैं जो टैंकर माफिया चला रहे हैं। ये पार्षद, ये एमएलए, यही सब मिलकर खा पी रहे हैं सब लोग। भाई आप पार्टी ही शराब घोटाले में पैसा खाएगी तो पार्षद भी तो कुछ खाएगा कहीं से। जब तुम्हारा टॉप लीडर ही लूट मचाए हुए है, डकैती कर रहा है, बैंक लूट रहा है, तो नीचे वाले तो कोई ना दुकान से सामान तो चुराएँगे ही ना। तो जिसको जहाँ जैसा मिल रहा है वैसे चोरी हो रही है।
जब आप शराब पे कर रहे हो तो हम पानी पे करें।
वो तो कोई भी कर देगा, कुछ भी कर देगा भाई। शीश महल में आप रहोगे, बाकी लोग क्या रहेगा, झोपड़ी में रहेगा, वो लोग अपने लिए नहीं बनाएगा। ये तो संस्कार है इस पार्टी का। तो फिर क्या हुआ, कांग्रेस पार्टी के जो दिल्ली प्रदेश के अध्यक्ष है देवेंद्र यादव, उन्होंने ये शिकायत की है। हो गया बड़ा दोस्ती, ये दोस्ती हम नहीं तोड़ेंगे, हैं इंडी गठबंधन। अब यही नहीं कह रहे, गाना गा रहे थे ये लोग। अब ये तो बड़ा क्रूड मजाक है, किसको कहते हैं कि भाई जूते को चाशनी में भिगा भिगा करके मारना, कि हम दोस्त भी हैं और तुम्हारा जो है जेब भी काट देंगे हम, दोस्त भी हैं पीछे से खंजर भी भोग देंगे हम। शराब घोटाले का ओरिजिनल कंप्लेनेंट कौन? अनिल चौधरी, कांग्रेस पार्टी का अध्यक्ष, पूर्व अध्यक्ष दिल्ली का। शीश महल का ओरिजिनल कंप्लेनेंट कौन? अजय माकन, दिल्ली प्रदेश के पूर्व अध्यक्ष। और ये जल बोर्ड घोटाले में आज ओरिजिनल कंप्लेनेंट कौन हो गया? कांग्रेस पार्टी के वर्तमान के दिल्ली प्रदेश के अध्यक्ष। अब ये सीबीसी के पास जाएगा, सीबीसी वाले बोल देंगे भाई सीबीआई जाँच कर दो, फिर सीबीआई की जाँच शुरू हो जाएगी। फिर ये छाती चिल्लाएगा, पीटेगा कि कहेगा ये ईडी सीबीआई का गलत इस्तेमाल हो रहा है। भाई कांग्रेस पार्टी को जाकर फोन करके बोलो, बड़े गए थे सुप्रीम कोर्ट में कि सुक्खू से बात हो गई, वो पानी देने को तैयार है, मना कर दिया, कहीं से कुछ नहीं हुआ। लेकिन ये कहानी अभी आधी मैंने बताई। क्यों Sunita Kejriwal से मिलना है?
हम्म।
क्योंकि इस बार कांग्रेस पार्टी के अकल में थोड़ी सी जो है वो बरकत हुई है, थोड़ा बुद्धि खुला है। ऐसे तो पता नहीं राहुल गांधी तक जाते जाते ये सब फिर चौपट हो जाएगा, लेकिन अभी दिल्ली प्रदेश के कांग्रेसियों की बुद्धि जो है थोड़ी सी काम करना शुरू किया है। कैसे? जो अभी जो चुनाव हुए तो उन्होंने तीन जगह चुनाव लड़े और उसमें से 25 ऐसे असेंबली कंस्टिट्यूएंसी को इन लोगों ने पिक किया है कि जहाँ उनकी जीत हुई।
जैसे नॉर्थ ईस्ट एरिया है तो उसमें मुस्तफ़ाबाद है, जैसे उसमें सीमापुरी है, जैसे उसमें बहुत सारी जगह को लोगों ने कि जहां उस असेंबली सेगमेंट में कांग्रेस पार्टी को बीजेपी से ज़्यादा वोटें आई, तो एक कैटेगरी वो और दूसरा कैटेगरी वो कि जहां दस हजार से कम से हारे हर असेंबली सेगमेंट में, तो 25 सेगमेंट को इन्होंने चिन्हित किया है। और ये कांग्रेस वाले बोल रहे हैं कि चुनाव तो फरवरी में होगा, उम्मीदवार हम एक महीने के अंदर दे देंगे ताकि हमारा उम्मीदवार कैंपेन करना चालू करे। मतलब नुकसान किसको होगा? आम आदमी पार्टी को, क्योंकि आम आदमी पार्टी तो कांग्रेस का ही वोट लेकर के गई है। अब 25 सीट, 70 सीट में 25 सीट के ऊपर 15 सीट भी लेकर के अगर चले चला गया तब तो Kejriwal का जो खेल जो है वो तो शीश महल से तो खाली करना पड़ेगा।
हम्म।
तो शीश महल को कैसे खाली ना करना पड़े, रोज कांग्रेस पार्टी के खिलाफ या बीजेपी के खिलाफ ये पानी और ये सारी चीजों के बीच क्या प्रपंच, क्या मीडिया किस तरीके से क्या करना चाहिए, तो वो मैसेज लेके जाएगा कौन? Kejriwal को ना आतिशी पे भरोसा है, ना संजय सिंह पे भरोसा है, ना आ, किसी पे भरोसा नहीं है।
हम्म।
भरोसेमंद दो ही थे, एक जेल चला गया, दूसरा शीश महल में रह रही है पत्नी। तो इसलिए पत्नी से वार्तालाप करना चाहता है
हम्म, और वहीं से गाइड करना चाहता है।
और वहीं से वो गाइड करना चाहता है, इसलिए उसने ये बहाना बनाया है। जज साहब ये सब चीज नहीं जानते होंगे या जज साहब समझ नहीं पाए होंगे। ये हर दो दिन के बाद, क्योंकि इसको एक बात समझ लीजिए, पैसा इसको अपने से नहीं लगता। मनु सिंघवी को खड़ा करने में हर बार 15-20 लाख रुपए एक बार लेते हैं खड़ा होने के लिए, एक बार अपेयरेंस का, एक केस में 10 बार खड़े होंगे तो 1 करोड़ रुपया उनका बन गया। कोई बता रहा है कि 22-25 करोड़ रुपया वो खा चुके हैं। किसका? दिल्ली की जनता का।
हम्म।
सरकार की तरफ से उनको पेमेंट जा रहा है, तो ये उनको पैसा लगता नहीं, तो इसलिए रोज कुछ ना कुछ जो है प्रपंच और कुछ कुछ ना कुछ जो है, तो फिर वो खेल जो है वो करना चाहता है। तो अभी देखिए किधर क्या होता है। राहुल गांधी तक ये फैसला जाता है तो राहुल गांधी कहीं ये ना कह दे कि नहीं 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 चुप रहो, Kejriwal हमारा नेता है, Kejriwal के खिलाफ मैं नहीं सुनूंगा, Kejriwal से गठबंधन बना करके लड़ेंगे, कुछ भी कर सकता है राहुल गांधी।
तो इसका क्या जो अभी कंप्लेन हुआ?
तो कर, तो ये कंप्लेन तो कंप्लेन हो गया अब तो अब इस पर सीबीआई जांच हो, उस पर जांच होगी भाई ये सत्रह हजार पांच सौ पचहत्तर करोड़ रुपए का घोटाला, ये कांग्रेस ने आरोप लगाया है कि पानी चोर है Kejriwal. अब इसका इलाज जो है अब सीबीसी देखिए क्या क्या करता है, और इसलिए वो छटपटाहट में पत्नी से रोज वार्तालाप करना चाह रहे हैं।
बहुत बहुत धन्यवाद सर तमाम जानकारी के लिए।
धन्यवाद।
तो तिहाड़ जाने के बाद भी Kejriwal के नए नए ड्रामेबाजी देखने को मिल रही है। अब Kejriwal पत्नी के सामने मेडिकल कराना चाहते हैं, हालांकि इस तरह के पैतरेबाजी से कोई फायदा होता नहीं दिख रहा है। सबसे बड़ा सवाल में आज के लिए इतना ही। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे वीडियो पर कमेंट करके जरूर बताएं कि आपको हमारी खबर कैसी लगी। धन्यवाद।